जय हिंद। ये जो मुखर्जी नगर है ना, ये बहुत ही विचित्र और डरावनी जगह है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मेरे पास कुछ डेटा है जिस पर आपको भी गौर करना चाहिए। मुखर्जी नगर जाना जाता है सिविल सर्विसेज एग्जाम के लिए, जिसको सामान्यतः हम IAS की परीक्षा बोल देते हैं। इस परीक्षा का सपना देखने वाले लाखों बच्चे हैं। हर बच्चे की एक ही इच्छा होती है कि किसी तरह से वो मुखर्जी नगर पहुंच जाता या पहुंच जाती। और जो सबसे फेमस गुरुजी हैं, जिस coaching में वह पढ़ाते हैं, जहां पर हर साल 15 से लेकर बीस हजार स्टूडेंट ऑफलाइन क्लास करते हैं, उस क्लास का वह हिस्सा बन जाता है। इस सपने को पूरा करने के लिए बहुत से बच्चों के पास इतने पैसे भी नहीं होते कि वह यहाँ पर आकर coaching को पे कर सकें और डेढ़ दो साल रह सकें। फिर भी चूंकि उनका सपना है, उनके माता-पिता का भी सपना होता है, बच्चों की जिद होती है, तो माता-पिता किसी तरह से पैसे उधार लेकर या कुछ बेचकर बच्चों को दिल्ली भेज देते हैं। दिल्ली स्टेशन पर जब बच्चा या कोई बच्ची उतरती है तो वह एक ही ख्वाब देखता है या देखती है कि अब जब हम लौटेंगे ना तो सिलेक्शन लेकर लौटेंगे। और इसीलिए वो सबसे महंगे और सबसे बड़े coaching संस्थानों में जाते हैं। वहां पर वो पूछते हैं कि हमें एडमिशन लेना है, क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा? स्टूडेंट के मन में एक बात होती है, एक डर होती है, और वो कई बार कई स्टूडेंट वो कह भी देते हैं। उनके अंदर डर ये होता है कि हमारी स्कूलिंग बहुत अच्छे से नहीं हुई है, क्या हमारा सिलेक्शन हो जाएगा? coaching वाले बहुत ही प्यारे प्यार तरीके से मुस्कुराकर इसका आंसर देते हैं, क्यों नहीं होगा, आपका कितना परसेंट था? आप कहते हैं कि मेरा टेंथ में सिर्फ चालीस परसेंट था, ट्वेल्थ में मेरा जो है कि सिर्फ थर्टी नाइन परसेंट था। वह आपको किसी ऐसे स्टूडेंट के विषय में बता देंगे जिसका परसेंटेज आपसे कम रहा हो, और कहेंगे कि देखिए जब ये सिलेक्ट हुए तो आप भी सिलेक्ट होंगे, और वैसे भी पहले हम नहीं थे, अब तो हम आ गए हैं। आप देखिए जिन सर का आप शॉर्ट्स देखते रहे हैं, रील्स देखते रहे हैं, आप जिन, जिनसे सोशल मीडिया पर पढ़ते रहे हैं, जिनकी बातें आपको प्रभावित करती रही हैं, वो सर तो अब देखिए हमारे साथ हैं। आप आइए, फीस दीजिए, एडमिशन लीजिए, क्लास कीजिए, आपका सिलेक्शन जरूर होगा। स्टूडेंट भी चूंकि अभी इतनी मैच्योरिटी लेवल नहीं होती तो इन क्लासेस का हिस्सा बन जाते हैं। जितना पैसा लाए थे अधिकांश पैसा coaching वाले ले लेते हैं, और बचा खुचा जो है कि जो भी थोड़ा बहुत बचता है उससे स्टूडेंट एक छोटा सा कमरा लेते हैं। लेकिन वो छोटा सा कमरा भी उनको एक मंदिर की तरह लगता है, क्योंकि वहां पर उन्होंने एक सपना बुन रखा है कि हम पूरी तरह से अपना समर्पण, डेडिकेशन देंगे और सिलेक्शन लेकर जाएंगे।
लेकिन डेढ़ दो साल के बाद जब coaching खत्म होती है तो बच्चे के अंदर एक अभाव महसूस होता है। उसको समझ में नहीं आता कि आखिर इन डेढ़ दो सालों में हमने क्या पढ़ा, कुछ भी याद नहीं है। फिर वह गुरुजनों के संपर्क में जाता है और कहता है कि सर मुझे समझ में नहीं आ रहा करना क्या है। तो वहां पर जो टीचर होते हैं कहते हैं कि इस लाइब्रेरी का हिस्सा बन जाओ, इस कोर्स का हिस्सा बन जाओ। फिर से कुछ ना कुछ बेच दिया जाता है या स्टूडेंट को यह एहसास करा दिया जाता है कि और मेहनत करने की जरूरत है, आपका बैकग्राउंड ज़्यादा कमजोर रहा होगा, जिसको स्टूडेंट ने स्टार्टिंग में बताया होता है, लेकिन coaching वाले कहते हैं आपका बैकग्राउंड कमजोर रहा होगा इसलिए आपका सिलेक्शन नहीं हो पाता। तो ये जो प्रश्न है ना कि आखिर coaching करने के बाद भी सिलेक्शन क्यों नहीं होता, आप में से बहुत से स्टूडेंट का ये प्रश्न होगा। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके अंदर भी ये डर उठता होगा। तो इसका डेटा समझिए। ये मुखर्जी नगर, अब तो थोड़ा सा यहाँ पर कई तरह की दिक्कतें आ रही हैं, अदरवाइज अगर हम एक साल पहले देखें तो हर साल इस मुखर्जी नगर में लगभग चालीस हजार स्टूडेंट आते हैं और चालीस हजार ये स्टूडेंट तथाकथित तीन चार बड़ी coaching संस्थानों का हिस्सा बनते हैं, जहां पर एक साल में पंद्रह से बीस हजार स्टूडेंट पढ़ते हैं और ये हर साल होता है। यह मैं जिन coaching संस्थानों की बात कर रहा हूं, अगर आप इनके ऑनलाइन स्टूडेंट की भी संख्या को जोड़ लें तो यह जो आंकड़ा है जिन बच्चों को ये पढ़ाते हैं वह आंकड़ा पाँच से छह लाख का है। अब ये पाँच से छह लाख स्टूडेंट किसी न किसी coaching संस्थान में पढ़ रहे हैं और हिंदी माध्यम से पढ़ रहे हैं। लेकिन जब हिंदी माध्यम का रिजल्ट आता है तो पता चलता है कि इस बार तो एक हजार की सीट, एक हजार सीटें थीं और उसमें से हिंदी माध्यम का जो रिजल्ट है वह साठ से लेकर सत्तर रिजल्ट पर सिमट गया है। और ऐसा एक दो वर्षों से नहीं हो रहा है। आप इसको देखेंगे तो वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह से ही यही डेटा आपको दिख रहा है। अर्थात टोटल जो रिजल्ट होते हैं उसमें फाइनल सिलेक्शन का जो रेशियो है वह आपको पाँच परसेंट से भी कम दिखाई देगा। लेकिन ना तो स्टूडेंट कभी इस चीज को समझने के लिए तैयार होते हैं कि जो इनसे पहले के स्टूडेंट के साथ हो चुका है, अर्थात जो लोग फेल हो चुके हैं वो हम भी फेल हो सकते हैं, और ना coaching वालों के पास इतना समय है कि वो कुछ ऐसा प्रयास करें कि जो पाँच परसेंट है वो पचास परसेंट में कन्वर्ट हो जाए, क्योंकि हिंदी माध्यम से तैयारी करने वाले स्टूडेंट की संख्या और एग्जाम देने वाले स्टूडेंट की संख्या लगभग दस लाख के नियर अबाउट।
सोचिए संख्या इतनी बड़ी है और सिलेक्शन होता है 50 से 60, तो कहीं ना कहीं कुछ तो लूप होल है। तो अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो थोड़ा सा आप भी ध्यान दीजिएगा कि आपकी जो तैयारी है वो किसी गलत डायरेक्शन में ना बढ़ जाए, क्योंकि अगर आप एक बार थोड़ा सा भी गलत डायरेक्शन में चले गए तो आपका 5 से 6 वर्ष समाप्त हो जाएगा और आपके हाथ में जितने अटेम्प्ट हैं वो निकल चुके होंगे। फिर आप UPSC को दोष देंगे या फिर हिंदी माध्यम से होने का अपना जो दुख है प्रकट करेंगे तो उससे कुछ भी मिलने वाला नहीं। तो अगर आप UPSC सीएसई अर्थात सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो कुछ चीज़ें मैं बता देता हूं और उसके आधार पर आप अपनी तैयारी को परख लीजिए और चेक कर लीजिए। पहली चीज़ ये है कि अगर आप कोई coaching कर रहे हैं तो उस coaching को जो आपने coaching डिसाइड किया या जो coaching आप डिसाइड करने वाले हैं वो रील्स के आधार पर मत कीजिए। रील्स अलग होती हैं और रियल जो रियल क्लासेस होती हैं वो बहुत अलग होती हैं, है ना। तो अगर आप किसी एजुकेटर की रील्स को देखकर प्रभावित हैं कि वह 10 सेकेंड, 30 सेकेंड, 40 सेकेंड के लिए आते हैं, आपको कुछ ऐसा बता देते हैं कि आप मंत्रमुग्ध हो जाते हैं, तो समझ जाइएगा यही आपकी मंत्रमुग्धता आप पर भारी पड़ेगी, क्योंकि वह तो आपको प्रभावित इसीलिए कर रहे हैं कि आप उनके कोर्स को आके खरीद सकें, 1.5 से 2 लाख रुपए जो उनकी फीस है उसको दे सकें। तो वह दरअसल अपना बिजनेस बढ़ा रहे हैं। लेकिन आप इस चीज को कई बार इतनी लेट में समझते हैं कि आपका जो है कि 3-4 लाख रुपए भी coaching के पास जा चुका होता है, 5-6 साल यहाँ पर रहने का खर्च भी जा चुका होता है और समय और एनर्जी तो आपकी खत्म हो चुकी होती है। तो कभी भी जब coaching कौन सी करनी है इसको डिसाइड करना हो तो कोर कंटेंट देखिए। कोर कंटेंट का मतलब यह है कि भाई आप IAS की तैयारी करने जा रहे हैं, UPSC सीएसई की तैयारी करने जा रहे हैं, तो देखिए उसका जो सिलेबस है, अर्थात हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकोनॉमी है, एनवायरनमेंट इकोलॉजी है, ये बहुत से ऐसे विषय हैं, इनके टॉपिक पर टीचर या coaching की कमांड देखिए। तो अगर आप coaching के इन coaching में जाकर उसके कोर कंटेंट के आधार पर डिसाइड करेंगे कि भैया हिस्ट्री कहाँ अच्छा पढ़ाया जा रहा है, उसकी कुछ डेमो क्लासेस ले लीजिए, ज्योग्राफी कहाँ अच्छा पढ़ाया जा रहा है, पॉलिटी कहाँ अच्छा पढ़ाया जा रहा है, इकोनॉमी कहाँ अच्छे से पढ़ाया जा रहा है, इन्वायरमेंट इकोलॉजी। तो जब आप कोर कंटेंट के आधार पर coaching निर्धारित करेंगे तो आपके सफल होने के चांसेस ज़्यादा हैं। रील्स के आधार पर किसी व्यक्ति के मोटिवेशन से अगर आप इतने मोटिवेट हो चुके हैं कि आप अपना टाइम और एनर्जी और पैसा सब कुछ बर्बाद करना चाहते हैं, तो ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब है आपने पहले ही प्रूव कर दिया है कि आप की तैयारी करने लायक है ही नहीं। आप खुद समझिए, कोई आपको आकर मोटिवेट कर रहा है और ऐसा मोटिवेट कर रहा है और ऐसी चीज पर मोटिवेट कर रहा है जो कि सिलेबस का पार्ट ही नहीं है, उनका क्षेत्र अलग है, और आप, आप बिना सोचे समझे, बिना उन coaching संस्थानों से पूछे कि भैया आपका रिजल्ट कितना है, आप एडमिशन ले ले रहे हैं और आपको कुछ दिनों बाद पता चलता है कि जिन पोस्टर्स को देख के आपने एडमिशन लिया था वही पोस्टर बगल वाली coaching में और वही पोस्टर उससे बगल वाली coaching में टंगे हुए हैं। तब थोड़ा सा आपको यह थोड़ा सा गिल्टी फील होगा, आपको रिग्रेट महसूस हो सकता है, अरे हमने तो ध्यान नहीं दिया। तो जो लोग भी UPSC की coaching कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं तो ध्यान दीजिए आपको कौन सी coaching अच्छी आपके लिए हो सकती है। वो देखिए कि जो कोर टॉपिक, कोर जो कंटेंट है, कोर जो सिलेबस है, उसके टॉपिक को कोई आपको कितने अच्छे से समझा पाता है। कोई भी coaching, छोटी बड़ी कोई भी, ध्यान दीजिएगा, बड़ी coaching होने का मतलब ये नहीं है कि सब कुछ चंगा है, सब कुछ ठीक है, रिजल्ट भी आ रहा है, है ना। आप देखिएगा इस चीज को, ठीक है। अगला है कि कई बार हमारा बैकग्राउंड भी बहुत कमजोर होता है। हम सभी लोग अलग-अलग परिस्थितियों में पढ़े हुए हैं, तो ऐसे में हमारा जो बैकग्राउंड है वो अलग-अलग होता है। तो जब भी आप तैयारी कीजिए ना, तो आप अपने पास्ट बैकग्राउंड का, स्टडी का जो बैकग्राउंड है उसको मत भूलिए। अगर आपको लगता है कि आपका बैकग्राउंड कमजोर है, अगर आपको लगता है कि नहीं मैं अन्य स्टूडेंट की तुलना में थोड़ा सा कमजोर रहा हूं, तो आप भले ही कोई coaching कीजिए, लेकिन थोड़ा सा आपको अपने ऊपर ज्यादा ध्यान देने की, मेहनत करने की जरूरत है। अर्थात दूसरा स्टूडेंट जो कि बहुत अच्छे स्कूल से पढ़कर आया है, जिसकी परवरिश अच्छी हुई है, वह भी एग्जाम क्रैक कर सकता है, तो आप भी कर सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा बैकग्राउंड के इंपॉर्टेंस को आपको समझना होगा और खुद पर ध्यान देना होगा। जैसे मुझे लगता है कि मैथ्स मेरी कमजोर है, तो मैं तैयारी के दौरान मुझे मैथ्स पर ध्यान देना चाहिए। मुझे लगता है कि इकॉनमी तो हमने कभी पढ़ी नहीं, तो अब जब हम इकॉनमी पढ़ें तो हमें समझ में आए, तो उसके लिए हमें इकॉनमी की एनसीईआरटी पढ़ लेना चाहिए। अर्थात कभी भी coaching की बड़ी बड़ी बातों में मत आइए। अरे साहब अब तो आप आ गए हो, अब तो आप IAS ही बन जाओगे, अब देखना आपकी रैंक हंड्रेड आएगी, अरे आपने दो लाख रुपए की coaching की है, आप इन गुरुजी से पढ़ रहे हो जिनकी रील्स जो है कि मिलियन मिलियन लोग देखते हैं, अब सोचो आपका क्या ही होगा, आपका सिलेक्शन नहीं होगा तो किसका होगा। ये बड़ी बड़ी बातों के चक्कर में पड़कर आप अपना टाइम और एनर्जी सब कुछ बर्बाद कर लेंगे। तो coaching की अतिशय बड़ी बड़ी बातों के चक्कर में मत पड़िए, अपनी रियलिटी को ध्यान में रखिए। अपनी रियलिटी को ध्यान में रखेंगे तो आप सही तरीके से आगे बढ़ पाएंगे।
उसके अलावा स्टूडेंट जो coaching करने के बाद भी सेलेक्ट नहीं होते, उनमें एक कारण ये भी होता है कि वो coaching पर अति भरोसा कर लेते हैं। coaching उन्होंने वो डिसाइड की जो रिस्क से बनी थी। अगला एक कारण है वह कि आप एनसीईआरटी को इग्नोर कर देते हैं। आपको लगता है वो क्लास सिक्स, सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ के बच्चों के लिए लिखी गई एनसीईआरटी मेरे किस काम की, मेरे सामने तो साक्षात अवतार के रूप में ये गुरुजी खड़े हैं, वाह क्या बोलते हैं, वाह क्या मोटिवेट करते हैं, इनको तो सुनते रहने का मन करता है, अरे क्या ही बोलते हैं। तो अगर आप इस तरह से प्रभावित होकर और आप एनसीईआरटी को इग्नोर कर रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा आपका कॉन्सेप्ट कभी वो बन ही नहीं पाएगा जो आपको UPSC की नज़र में ला सके। आप हमेशा क्या रहेंगे, असफल रहेंगे। आप जो है कि जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, जब तक आपका UPSC का लेवल आएगा नहीं, आप सेलेक्ट कैसे होंगे। इसलिए एनसीईआरटी को जरूर पढ़ लीजिए, है ना, और अच्छे से पढ़ लीजिए। एनसीईआरटी सामान्यतः पढ़ने में लोग छः हजार रुपये की टोटल एनसीईआरटी खरीदेंगे तो आता है, और उस छः हजार में भी हो सकता है आप पढ़ें और कितना समझ में आए ना समझ में आए आपके ऊपर होता है। आप चाहें तो Result Mitra के एनसीईआरटी बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। छः हज़ार में आ, नहीं, वो भी मात्र जो है कि पंद्रह सौ रुपये में एनसीईआरटी का बैच है एक साल के लिए, कुछ ही दिनों के लिए फीस फिर बढ़ जाएगी। खैर आगे बढ़ते हैं। तो अगला जो मिस्टेक UPSC की coaching करने वाले स्टूडेंट करते हैं वो ये है कि वो coaching के दौरान पीवाईक्यू को सॉल्व नहीं करते, अर्थात उनका सिलेबस एक तरफ से वो कंप्लीट किए जा रहे हैं कि भैया पिछले महीने हिस्ट्री कंप्लीट हो गया, अगले दो महीने में जो है कि ज्योग्राफी कंप्लीट हो जाएगी, अगले एक महीने में पॉलिटी कंप्लीट। तो ये जो सिलेबस को कंप्लीट करने का अप्रोच है, ना कि खुद की गुणवत्ता, खुद की क्वालिटी देखने को प्रयास, ये उनको दबा देता है। अगर हम coaching करते हुए पीवाईक्यू को सॉल्व करते रहें, प्री और मेंस की, खुद के जो हमारा बेस है, जो हमारा बैकग्राउंड है, उसकी कमियों को दूर करते रहें, तो मुझे लगता है कि UPSC में आपको सफलता नहीं देखनी पड़ेगी। दरअसल जो पीवाईक्यू होता है ना, वही हमारे लिए एक सर्टिफिकेट का काम करता है कि हम सही डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं कि नहीं, हम टॉपिक को समझ पा रहे हैं कि नहीं, हम टॉपिक को समझ पा रहे हैं कि नहीं, ये किस पर डिपेंड करेगा कि भाई पिछले साल या पहले UPSC ने जिन प्रश्नों को पूछा है हम उनको सॉल्व कर लें, हम कोई टेस्ट सीरीज सॉल्व कर लें। मेरा मानना यह है कि UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो और कोई विषय आप समझ पाए हैं कि नहीं, या उस विषय को उस गहराई से समझ पाए हैं कि नहीं जिस गहराई की जरूरत आप UPSC आपसे चाहती है, तो उसका अच्छा पैमाना होगा आप पीवाईक्यू को सॉल्व कर लीजिए प्री और मेंस के, और साथ ही साथ कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए। तो इससे क्या होगा ना, आपको पता चल जाएगा कि कहाँ मिस्टेक हो रही है। जैसे हो सकता है आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया हो, आपने इकोनॉमी कंप्लीट कर ली हो और आपको लगता है कि बड़ी बड़ी चीजें आपको लगती हैं कि हाँ समझ में आ गई, लेकिन जब पीवाईक्यू सॉल्व करते हैं तो हवा ही नहीं लगता, तो इसका मतलब है कि इकोनॉमी को फिर से अच्छे से पढ़ने की, अच्छे से समझने की जरूरत है। अगला है जो हम लोग नहीं करते वो है लेखन का प्रयास। देखिए लेखन कहाँ से निकलता है? दिमाग से। तो हम हम किसी टॉपिक को समझ पाए हैं कि नहीं, वह कहाँ से पता चलेगा? हमारे दिमाग से। अगर किसी टॉपिक पर हमारी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी है तो हम उसको लिख ले जाएंगे, उसको बता ले जाएंगे। लेकिन कई बार क्या होता है कि सिर्फ हमारा प्रयास क्या होता है कि भैया आज इतना पढ़ लेना है, आज इतना नोट्स याद कर लेना है, लेकिन कभी हम लिखने का प्रयास नहीं करते, तो हमें पता ही नहीं चल पाता कि दरअसल हमारे दिमाग में है कितना। जैसे आप खुद समझिए, कोई भी आप फ्रूट्स खाइए, कोई भी आप जो है कि विटामिन की चीज खाइए, और आप एक तरफ से बॉडी में इंटेक कर रहे हैं, खाते जा रहे हैं, और वह आपके शरीर में ना लगे तो खाना और ना खाना बर्बाद हो गया। ठीक इसी तरह से जब आप किसी चीज को पढ़ते चले जा रहे हैं लेकिन उसको प्रेजेंट करने का प्रयास नहीं कर रहे, उसको लिखने का प्रयास नहीं कर रहे हैं, तो आपका दिमाग आपको कभी बता ही नहीं पाएगा कि भैया तुमको तो बड़े ध्यान देने की जरूरत है। जब आप लिखने का प्रयास करते हैं तभी आपकी रियलिटी सामने उभर कर आ पाती है कि अरे हमने तो इस टॉपिक को इस तरह से समझा ही नहीं था, इस तरह से देखा ही नहीं था, हमें इसको देखने की जरूरत है। ठीक है, तो अगला मिस्टेक जो अधिकांश स्टूडेंट करते हैं। फिर उसके बाद अगली जो कड़ी आती है कि आप coaching के करते हैं और सफल नहीं होते, उसके पीछे कारण यह है कि पहले coaching वालों का प्रयास ये होता है कि प्रिंटेड नोट्स बेचना। अट्ठारह से बीस हजार, पच्चीस हजार रुपए में जो coaching वाले हैं उनके नोट्स बिकते हैं। तो ऐसे में वो क्या कहते हैं कि क्लास करो और हमारा प्रिंटेड नोट्स पढ़ो, क्लास करो प्रिंटेड नोट्स पढ़ो। अब जब आप क्लास कर लेते हैं, प्रिंटेड नोट्स पढ़ लेते हैं, उसके बाद आप पेपर देने जाते हैं या पी बाई क्यू सॉल्व करते हैं, तब आपको लगता है अरे ये तो मेरा काम ही नहीं हो रहा। फिर आपको कोई बताता है कि किताब पढ़ो, स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक पढ़ो, है ना, हर विषय की एक एक दो दो किताबें आप कम से कम पढ़ लो, ज्यादा मत पढ़ो लेकिन उतना पढ़ लो जितने से सिलेबस आपका कवर हो जाए। तो आप जब पहले क्लास, फिर प्रिंटेड नोट्स, फिर स्टैंडर्ड बुक्स की ये जो जर्नी तय करते हैं ना, इसमें आपका जो पोटेंशियल है, इसमें जो समझने की जो एक प्रक्रिया है, या जो आपका एक लेवल स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक पढ़कर पहले ही आ सकता था और आपने उसको सबसे लास्ट में रखा, उससे आप वंचित रह जाते हैं। तो कई बार ये स्टूडेंट के साथ होता है कि बड़ी बड़ी मोटी मोटे नोट्स के बंडल लाए, उनको पढ़ा, उनको रंगा, फिर उसको हटा दिया। तो अगर आपको लगता है कि नोट्स अच्छा है तो सिर्फ नोट्स पढ़िए, फिर स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक के चक्कर में मत पढ़िए। और अगर आपको लगता है कि नहीं नोट्स की अच्छी क्वालिटी नहीं है, तो आपको क्या करना चाहिए, जो है कि स्टैंडर्ड आपको टेक्स्ट बुक पढ़नी चाहिए। तो जब आप टेक्स्ट बुक पढ़ेंगे क्लास के साथ तो वो ज़्यादा आपको बेनिफिट्स देगा। अर्थात अब सोचिए इतना बड़ा मोटा नोट्स है, आपने एक साल डेढ़ साल में इसको कंप्लीट किया और हाथ में कुछ भी नहीं आया, तो फिर क्या ही है फायदा है। इसलिए आप वो पढ़िए ना जिसमें आपको आ, आपका आउटपुट बहुत अच्छा है।
अगला जो मिस्टेक होता है वो क्या होता है कि हम पढ़ते चले जा रहे हैं, लेकिन कई बार हमारा जो पढ़ने का लेवल है, सोचने का लेवल है, जो गहराई का लेवल है, वो UPSC वाला नहीं होता। यहाँ पर चूंकि इसी मुखर्जी नगर में आसपास हजारों बच्चे रहते हैं, कई बच्चे ऐसी थोड़ा बहुत जो जानते हैं, मिल जाते हैं, पूछते हैं, बताते हैं, तो उनका कहना होता है कि सर पढ़ तो सब लिए हैं। अब फिर वो नोट्स वगैरह दिखाते हैं तो मुझे बड़ा शौक होता हूँ मैं उनको देखकर कि उसमें गहराई नहीं है, वो लेवल नहीं है जो UPSC को चाहिए था। तो आप जिस coaching में गए उन्होंने ऊपर ऊपर से निपटा दिया और ऊपर ऊपर से बताया तो आपको समझ में थोड़ा ही बताया तो थोड़ा आपको समझ में आ गया, गहराई उन्होंने बढ़ाई नहीं तो समझ में आ ना आने का भाव ही नहीं है। तो आपको लग रहा था कि आप सब समझ चुके हैं, लेकिन बहुत ऊपरी तौर पर हम पढ़ लेते हैं। तो जब ऊपरी सतही तौर पर हम पढ़ाई कर चुके होते हैं या इस तरह से हम पढ़ते हैं तो ये हमारे फेल होने का अगला कारण बन जाता है। उसके बाद एक अगला जो स्टेज आता है जो हमारे फेल होने का कारण बनता है या बहुत से स्टूडेंट जो coaching करते हैं उसके बाद भी असफल होते हैं, वो यही है कि Strategy को अपने हिसाब से प्लान नहीं करते। जैसे मान लेते हैं कि मेरी स्कूलिंग और मेरा जो पारिवारिक बैकग्राउंड है, मेरा जो स्टडी बैकग्राउंड है बिल्कुल अलग है आपसे। इसी तरह से हम दोनों का कोई तीसरा व्यक्ति होगा, वो उसका जो स्टडी बैकग्राउंड है, उसका सोचने समझने का जो लेवल है वो हम दोनों से अलग हो सकता है ना, सबका अलग अलग है। तो हमें Strategy जो बनानी चाहिए ना, वह किसी दूसरे के हिसाब से नहीं कि किसी टॉपर ने बोल दिया हम तो छः घंटे पढ़ते थे, हम तो जो है कि हमने तो कभी आंसर राइटिंग की ही नहीं, पी बाई क्यू तो हमने कुछ कभी सॉल्व किया नहीं, हम पेपर में जाके, उनके हिसाब से नहीं, उनका अपना अप्रोच था, वो अपनी अप्रोच को अपनाकर वो सेलेक्ट हो गए। अब वो कितना सच बोल रहे हैं कितना झूठ बोल रहे हैं वो अलग बात है, लेकिन मेरा पॉइंट ये है कि आपको Strategy अपने हिसाब से बनानी चाहिए। आप खुद कल्पना करिए कि कोई सेनापति, कोई योद्धा है, युद्ध के मैदान में जाए और वो युद्ध का कौशल दूसरे के हिसाब से लड़े, युद्ध के मैदान में जाकर कि भाई तुम बताओ कैसे लड़ना है, तो इसका मतलब योद्धा नहीं। योद्धा तो वो है जो अपनी सभी चीजों को प्लान करके कि क्या-क्या रणनीति होंगी, किस तरह का डिसीजन मेकिंग होगा, किस तरह से मेरा वॉर होगा, किस तरह से मैं अपने आप को प्रोटेक्ट करूंगा, जब वो खुद की चीजों से। तो इसीलिए आपको Strategy ना खुद की प्लान करनी चाहिए, दूसरे की Strategy को फॉलो मत कीजिए। दूसरे की Strategy को फॉलो करेंगे तो फिर दिक्कत ही है। अगला है और वो जो लास्ट बात है जिस पर मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा वो ये है कि सिलेबस को पढ़ने से ज्यादा थोड़ा सा रिवीजन पर फोकस कीजिए। हम पढ़ते चले जाते हैं, भूलते चले जाते हैं, तो चाहे हम दस वर्ष भी लगा लें तो UPSC का सिलेबस बहुत बड़ा है।
हम एक तरफ से पढ़ेंगे और भूलते चले जाएंगे तो दो साल, तीन साल, चार साल बाद भी फिर से वही चीज आपको नहीं लगेगी। इसलिए थोड़ा सा रिवीजन, नोट्स बनाने, खुद का नोट्स बनाइए और थोड़ा सा रिवीजन कीजिए। रिवीजन मेरा मानना है कि डेली आज सुबह से लेकर आपने आठ बजे, नौ बजे, दस बजे तक जितना पढ़ लिया, सोते समय उस नोट्स का रिवीजन जरूर कर लीजिए। अर्थात जब भी पढ़िए नोट्स जरूर बनाइए और उस नोट्स का रिवीजन आपको उसी दिन जरूर करना है। और साप्ताहिक तौर पर एक बार फिर से नोट्स का रिवीजन कर लीजिए। तो जब आप रिवीजन को इंपॉर्टेंस देंगे ना तो कंटेंट आपके दिमाग में रहेगा, आपका आउटपुट बढ़ेगा। नहीं तो एक तरफ से आप पढ़ते चले जाएंगे, भूलते चले जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आपको है ना ये चीजें सही लगे होंगे या फिर जैसा भी लगा हो आप कमेंट में बता सकते हैं। अब थोड़ा सा डेटा को देखिए कि लगभग 40 से 45 लोग UPSC, 40 से 45 लाख लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं। इसमें 15 से लेकर 16 लाख लोग फॉर्म अप्लाई करते हैं, 8 से 9 लाख लोग प्रीलिम्स देने जाते हैं। और UPSC में जो है कि एक सीट पर है ना लगभग तेरह लोग, तेरह से चौदह लोगों को प्रीलिम्स पास करवाता है। तो मान लेते हैं एक हज़ार UPSC की सीटें आई तो तेरह से चौदह हजार लोगों को प्रीलिम्स पास करवाया जाएगा। और इन तेरह हजार से लेकर चौदह हजार लोग प्रीलिम्स जिन्होंने प्रीलिम्स पास किया इनको मेंस के लिए बुलाया जाएगा। अब मेंस के बाद फिर जो है कि लगभग तीन हजार तैंतीस सौ लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और फिर इनमें से एक हजार लोगों को चुना जाएगा। अब आप समझ सकते हैं कि तैयारी करने वाले और चुने जाने वाले लोगों में क्या अनुपात है। चालीस से पैंतालीस लाख लोग तैयारी कर रहे हैं, पंद्रह लाख लोग लगभग फॉर्म भर रहे हैं, सेलेक्ट एक हजार हो रहे हैं। तो आप इस एक हजार में अपनी जगह बना पाएंगे कि नहीं, ये इस पर डिपेंड करेगा कि आपने अपनी तैयारी को कितना आंख कान खोल कर किया है। अगर आप रेस के चक्कर में, आप किसी के मोटिवेशन के चक्कर में कहीं एडमिशन ले रहे हैं, कहीं coaching कर रहे हैं तो दिक्कत है ना। तो अच्छे से पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you so much, thank you so much.